हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करेंगे RTW versus ITT के बीच में जो आज का TNPL का मुकाबला खेला जाएगा। मैच नंबर सिक्स है। आपको इस वीडियो में प्रॉपर इन्फॉर्मेशन और गाइडेंस शेयर की जाएगी जिससे आप खुद से टीम बना पाएंगे। काफ़ी लोग अच्छा कर रहे हैं खुद से टीम बना के, आपने देखा होगा लास्ट के कुछ मैचेस के रिजल्ट्स भी आप टेलीग्राम पे भी देख सकते हैं और लोगों का फीडबैक भी देख सकते हैं। ठीक है, TNPL की बात कर रहे हैं। इसके अलावा जो ITT की टीम है उसने एक भी मैच नहीं खेला, यानी ये न्यू टीम है अभी के लिए इस सीजन, तो इसके बारे में आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन भी दिया जाएगा। RTW ने तो एक मैच खेल लिया है और ये टिरुनेलवेली के इस इंटरवल का लास्ट गेम है, तो इसके बारे में भी आपको पता चलेगा। जो पिच रिपोर्ट की बात करें, ओवरऑल ये एक बैलेंस विकेट है अगर आप स्टैटिकल व्यू देखेंगे तो। लेकिन इस सीजन जो मुकाबले खेले गए हैं यहाँ पर आप देखेंगे जो पाँच मुकाबले, चार मुकाबले चेजिंग करने वाली टीम, एक मुकाबला टाई रहा है और फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 169, सेकंड इनिंग का 171। स्पिनर्स ने यहाँ पे 23 तो पेसर्स ने 30 विकेट निकाले हुए हैं ओवरऑल। ठीक है, अभी के लिए जो पांच मैच खेले गए हैं, यानी कि स्पिन पीछे नहीं है। और वैसे भी अभी ये इस मुका इस ग्राउंड पे छठा मुकाबला है तो पिच थोड़ी सी स्लो हो जाती है अगर back to back pitch use हो रहा है तो। उसके अलावा जो छः जो पांच मुकाबले खेले गए हैं उनका डिटेल में अगर आप देखना चाहते हैं तो ये रहा। इनमें से पांच मुकाबलों में से तीन मुकाबले जो है आ, मतलब डिसेंट स्कोरिंग हुआ है जो इस पिच का नेचर है। बट जैसे मैंने आपको बोला कि ओवरऑल मैक्सिमम टाइम आप इस ग्राउंड पे आ, जो है पाँच में से तीन मुकाबले आप देखेंगे कि डिसेंट स्कोरिंग हो रहा है। उसके अलावा जो दो मुकाबले हैं, ये पहला और ये लास्ट का पाँचवा, यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा स्कोरिंग हुआ, वन एटी प्लस का स्कोरिंग हुआ। ठीक है, तो मोस्टली जो यहाँ पे one fifty one forty to one sixty के बीच आप स्कोरिंग देख सकते हैं। और अगर कोई बल्लेबाज अच्छा खेल रहा है तो इतना स्ट्रगल वाला पिच नहीं है कि वो अच्छे स्कोर ना कर पाए। अच्छा बल्लेबाज अच्छा खेल रहा है तो वो अच्छा स्कोर हो सकता है। ठीक है, जैसे लास्ट मैच में और फर्स्ट मैच में हुआ था। तो ये पिच रिपोर्ट की बात हो गई। ये दोनों टीम के आप लोग जो है जो है बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देख सकते हैं। ठीक है, कौन किस टीम में कितने राइट हैंडर्स है, कौन स्पिनर है, कौन पेसर है, ये चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं इजीली। ठीक, अभी हम बात करते हैं, अब एक एक टीम की बात करेंगे, RTW की टीम की बात करेंगे डिटेल में। ठीक है, इनकी टीम का प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन देख सकते हो with recent score. Last match में जो इन्होंने स्कोरिंग किया, जैसे सात्विक ने बीस, मुरली विजय ने आठ, राजागोपाल ने चौंसठ, गणेश ने सैंतीस, उसके बाद बैटिंग नहीं आई किसी की और इनके जो बॉलर्स ने विकेट्स लिए वो आपके सामने हैं। दो विकेट ए कृष्णा ने, दो विकेट राहिल शाह ने, एक विकेट पाया मोजी ने, एक विकेट मोजी ने, उसके बाद श्रवण कुमार ने एक विकेट लिया था और एंटनी दास ने एक विकेट लिया था। जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं मुरली विजय, राजागोपाल, गणेश, एंटनी दास, पी एस कुमार और राहिल शाह। इसके अलावा पया मोजी। ठीक है, ए मोजी अच्छे हो सकते हैं क्योंकि सामने वाली टीम में तीन लेफ्ट हैंडर हैं, ध्यान रखना। उसके बाद ए कृष्णा अच्छी गेंदबाजी की लास्ट मैच में, चार ओवर में सिर्फ नौ रन दिए थे। अब इनका देखेंगे तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। आप देखेंगे यहाँ से तो ए कृष्णा ने लास्ट में चार ओवर डाला था जिसमें सिर्फ नौ रन दिए थे। ठीक है, अब इनकी टीम से आपने इंपॉर्टेंट प्लेयर्स देख लिए, लास्ट मैचेस के परफॉर्मेंस देख लिए। अब हम इनके ओपन बॉलर और डेथ बॉलर देख लेते हैं और कितने कौन कितने ओवर डालता है वो देख लेते हैं। इनके जो ओपन बॉलर हैं P S Kumar, A Krishna, death में पोया मोजी और पी एस कुमार होते हैं। राहिल शाह का भी सत्रहवां या अठारह ओवर लेके आ जाते हैं, इसलिए मैंने लिख दिया है, but most of the time आपको पोया मोजी और पी एस कुमार उन्नीसवां बीसवां ओवर लाते हुए दिखेंगे। ठीक है, तो ये डेथ के बॉलर्स हैं। अब इनकी टीम से जो अच्छे खासे ओवर डालते हैं देखो वो है पी एस कुमार, ए कृष्णा, मोजी, पोया मोजी और राहिल शाह। ये आपको अच्छे खासे ओवर डालते हुए दिखेंगे।
बट एंथनी दास जो है ये अगर शेयर करते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि जैसे लास्ट मैच में पी एस कुमार से शेयर किया तो ये हर बार पी एस कुमार से शेयर करेंगे। पी एस कुमार लास्ट मैच में थोड़े महंगे साबित हुए थे ये श्रवण कुमार। इसके अलावा अब ये किसी से भी शेयर कर सकते हैं, या तो किसी का जैसे कि ये खुद से राहिल शाह से शेयर कर रहे हैं, मोजी से आई कृष्णा से। अब ये करंट सिचुएशन पे डिपेंड करेगा, जो महंगा साबित होगा वो या फिर जिसकी ज़रूरत होगी। वैसे मोजी का मुझे कम लग रहा है क्योंकि सामने वाली टीम में तीन लेफ्ट हैंडर है और यदि ये उसी प्लेइंग इलेवन के साथ खेलेंगे जो आईटीटी की टीम है तो हो सकता है मोजी आपको अच्छे खासे ओवर का बॉलिंग करते हुए दिखें। ठीक है, तो आपने इनके प्लेयर का पूरा वो देख लिया डेटा। अब मतलब जो ओवरऑल, अब हम इनके प्लेयर के एक एक प्लेयर का स्टैट्स देख लेंगे। वैसे तो मैं आपको जब RTW का एक मैच हुआ था तो मैंने आपको बता दिया था, बट फिर मैं ओवरव्यू दे देता हूँ। जैसे कि हम हर एक प्लेयर का स्टैट्स आपको देखना है तो कैसे देख सकते हैं। जैसे ये आदित्य गणेश का स्टैट्स है, इनके नाम क्या है कि पी और डार्क में निशान लगा हुआ है, इसका मतलब ये इंपॉर्टेंट प्लेयर है। ठीक है, इनके लास्ट ये टी ट्वेंटी आप देख रहे हैं, इसका मतलब ये लास्ट सीजन के स्टैट्स हैं इनके जो टी एन पी एल का ही। तो इन्होंने बासठ की एवरेज से रन बनाए थे और ये रिसेंट स्कोर इनका। इस तरीके से आप सबका स्टैट्स देख सकते हैं। यहाँ से बैटिंग सेक्शन आती है तो यहाँ पे नीतीश राजगोपाल, मुरली विजय है जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। उसके बाद बात आती है एंटनी दास की, तो ये इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर सेक्शन से। बॉलिंग सेक्शन से मथिवनन खेले नहीं थे लास्ट मैच में, अगर ये खेलेंगे तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। पोया मोजी और श्रवण कुमार और राहिल शाह, ये चारों इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा यहाँ से अगर आप देखेंगे तो एक मोजी, जैसे मैंने आपको बताया सामने वाली टीम में तीन लेफ्ट हैंडर है, अगर वो उसी प्लेइंग इलेवन के साथ खेलेंगे तो ये आपको इंपॉर्टेंट होते हुए दिख सकते हैं, ध्यान रखना। बाकी आप सब प्लेयर का स्टैट्स देख सकते हैं। दोस्तों ये अब हम बात करेंगे आईटीटी की टीम का। तो इनकी टीम अभी पहला मैच खेलेगी तो अभी कोई रिसेंट स्कोर नहीं है इनकी टीम का, ठीक है। मैं अभी रिसेंट स्कोर में इनके स्टैट्स में अभी आपको दिखा दूंगा तो उसमें आप देख लीजिएगा। अब आईटीटी की टीम की बात करें तो यहाँ पे आप देखेंगे इनकी टीम में तीन लेफ्ट हैंडर जो मैंने आपको बोला था, ये अरविंद मानवाफना, इनके जो और तुषार रहेजा, अगर ये तुषार रहेजा को नहीं खिलाएंगे तो यहाँ पे एस सुरेश को खिला सकते हैं जो कि ऑफ स्पिनर है। आगे अभी हम उनका स्टैट्स देखेंगे। इनकी टीम से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है श्रीकांत अनिरुद्धा, मान बाफना, मोहम्मद और अश्विन क्रिस्ट। बट इसके अलावा इनकी टीम से जो अगर जे सुरेश सॉरी एस सुरेश कुमार खेलते तो वो भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इनकी टीम के जो इंपॉर्टेंट बॉलर रहने वाले हैं, देखो अश्विन क्रिस्ट और एम मोहम्मद का मैं कह सकता हूं कि ये लोग आपको अच्छे खासे ओवर डालते हुए दिखेंगे। इसके अलावा मोहन प्रसाद, ठीक है। अब देखो जो थामराई कनन है, ये कनन गौतम थामराई, ये रवि राजकुमार और उसके बाद मान बाफना, ये लोग ओवर शेयर करते हैं, ये तीनों के तीनों जो बचे आठ ओवर। इसके अलावा अगर इन्होंने सुरेश कुमार को खिला लिया तो वो भी ओवर शेयर करेंगे। फिर वैसे मान बाफना बहुत कम बॉलिंग डालते हैं, लास्ट सीजन इन्होंने बहुत कम बॉलिंग डाली थी, ठीक है। जो मेन तेज गेंदबाज है इनकी टीम के अश्विन क्रिस्ट रहेंगे और मोहम्मद रहेंगे, मोहम्मद कप्तान भी है, ठीक है। अब इनकी टीम से जो डेथ में बॉलिंग करने आते हैं मोहम्मद और अदर्स हो सकते हैं। अदर्स में या तो ये लोग अश्विन क्रिस्ट का यूज़ कर सकते हैं, रवि राजकुमार का यूज़ कर सकते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। लास्ट के कुछ एक आध मैचेज में रवि राजकुमार भी आए थे लास्ट सीजन में, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, इनके जो ओपन बॉलर है अश्विन क्रिस्ट या कोई और भी हो सकता है, रवि राजकुमार भी हो सकते हैं।
इनकी टीम के स्टैट्स देखना, जिसके नाम के आगे टिक लगाया है वो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ध्यान रखना। दिनेश कार्तिक खेलेंगे नहीं, श्रीकांत अनिरुद्धा टीएनपीएल खेलेंगे, उससे पहले ये डोमेस्टिकली बहुत मैचेस खेल चुके हैं। इकहत्तर मैच है, इकसठ की इनिंग में इन्होंने छब्बीस की एवरेज से रन बनाया। रिसेंट स्कोर आप देख सकते हैं, अच्छा खासा है। मान बाफना ने लास्ट सीजन 180 रन बनाया था, सात मैच में एक विकेट भी है इनका, ठीक है, तीन इनिंग में बॉलिंग डाली थी लेकिन। उसके बाद सुब्रमण्यम आनंद लास्ट सीजन बाईस की एवरेज से रन बनाया था, ठीक ठाक बल्लेबाज है, डिसेंट बल्लेबाज है, क्लब टी ट्वेंटी में भी तैंतीस का एवरेज है। उसके बाद तुषार रह जाइए, थोड़े से एवरेज बल्लेबाज हैं अगर खेलेंगे भी तो। अब यहाँ से पी फ्रांसिस रॉकिंस जिनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा है, लास्ट सीजन इन्होंने 18 की एवरेज से रन बनाया था, क्लब टी ट्वेंटी में तैंतालीस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं है। अभिषेक हेगड़े तेईस का एवरेज है, ये डोमेस्टिक लेवल पे खेल चुके हैं इन्होंने, आप देखेंगे domestic level in the sense कि सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी इस टाइप का, और तेईस की एवरेज से रन बनाया हुआ, रिसेंटली फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेले हैं, ये आपके लिए एक ट्रंप पिक हो सकते हैं ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में नहीं। एस अगर खेलेंगे तो खेलने के चांसेस कम है। मैं सुरेश कुमार की बात कर रहा था, ये इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लास्ट सीजन इन्होंने अट्ठाईस के, सॉरी लास्ट सीजन बोल रहा हूँ, इन्होंने स्टेट लेवल पे 28 की एवरेज से रन बनाए हुए हैं, प्लस 16 विकेट भी निकाले हैं। ऑफ स्पिनर है अपनी टीम की, सामने वाली टीम में दो लेफ्ट हैंडर है तो ये खेल सकते हैं। एस अरविंद थोड़े से एवरेज प्लेयर, तो ध्यान रखना यहाँ पे अभिषेक हेगड़े अगर खेलते हैं तो ठीक हो सकते हैं, इसके अलावा सुरेश कुमार अच्छे हो सकते हैं अगर खेलते हैं तो, ठीक है। उसके बाद यहाँ से नटराजन और पार्थस्वामी, इनका कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। यहाँ से देखेंगे ऑलराउंडर सेक्शन की बात आती है तो M Mohammed last season M Mohammed ने सॉरी यहाँ पे एम मोहम्मद ने सोलह की एवरेज से छियानवे रन बनाए थे, प्लस दस विकेट लिए थे, क्योंकि ये डेथ में आते हैं। ये रहा इनका recent form. S Siddhartha average बल्लेबाजी है। उसके अलावा कुरुपु स्वामी की बात करें तो लास्ट सीजन तीन मैच में पाँच विकेट, रिसेंट फॉर्म अच्छा है, अगर खेलते तो कंसीडर करने लायक रहेंगे। कमराई थानन एक एवरेज गेंदबाज ही रहेंगे। इसके बाद अश्विन क्रिस्ट इनके टीम के मेन तेज गेंदबाज हैं, लास्ट सीजन सात मैच में छः विकेट लिया था और टी ट्वेंटीज़ में ग्यारह मैच में सत्रह विकेट है। रिसेंट फॉर्म आपके सामने। चंद्रशेखर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स खेलने के चांसेस कम है, दो मैच में एक विकेट है। आर राजकुमार लास्ट सीजन सात मैच की छह इनिंग में चार विकेट, डेथ में आ रहे थे, एक आध मैच में डेथ में आए थे, हर मैच में नहीं आए थे, कुछ रन बना लेते, ये थोड़ा सा एडवांटेज है इनका, ठीक है। सरुण कुमार का ज़्यादा रिकॉर्ड मुझे मिला नहीं है। S Mohan Prasad last match में सात मैच की छह इनिंग में चार विकेट है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स हैं। उसके बाद मणिगंधन अगर खेलते हैं तो लेग स्पिनर है, पाँच मैच में आठ विकेट खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, ध्यान रखना। तो इनकी टीम से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है उसके नाम के आगे मैंने टिक लगाया हुआ है, आप मतलब निशान लगाया हुआ है, नोटेशन दे दिया, आप समझ जाइएगा, ठीक है। इनकी टीम का भी आपको प्रॉपर न्यूज़ हो गया। अब हम चलते हैं लास्ट सीजन के कुछ परफॉर्मेंस पे। वैसे तो मैंने आपको बता ही दिया था, अभी हम स्टैट्स की बात कर रहे थे तो हर एक प्लेयर का आपको मैंने लास्ट सीजन बताया था, ठीक है। तो अगर आप फिर भी अब लिस्टेड में देखना चाहते हैं तो RTW की तरफ से लास्ट सीजन के ये टॉप स्कोरर और ITT की तरफ से लास्ट सीजन के ये टॉप स्कोरर है, ठीक है। इनकी बात मैंने कर ली ऑलरेडी, इसलिए मैं आपको बता नहीं रहा हूँ बार बार। यहाँ पे आप टॉप विकेट टेकिंग में देखेंगे RTW का, तो ये इनके लास्ट लास्ट सीजन के top scorer, top wicket takers और ये ITT के लास्ट सीजन के टॉप विकेट टेकर्स, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। अब बात आती है स्मॉल लीग में सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की। तो स्मॉल लीग में safe captain vice captain Mohammad, अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तो मुरली विजय और नीतीश राजा गोपाल, ये टीम स्मॉल लीग के लिए सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन है। ग्रैंड लीग में और रिस्की कैप्टन वाइस कैप्टन कौन हो सकते हैं? श्रीकांत अनिरुद्धा, उसके बाद यहाँ से आदित्य गणेश, एंटनी दास और पी श्रवण कुमार। इसके अलावा एस एल ट्रंप पिक्स की बात करें तो सात्विक हो गए, मान बाफना हो गए, मोजी हो गए, सुरेश कुमार हो गए। मोजी तभी जब सामने वाली टीम में तीन लेफ्ट हैंडर खेल रहे हैं तो, और सुरेश कुमार यदि खेले तो ये आपके लिए ट्रंप पिक हो सकते हैं। ग्रैंड लीग में कौन ट्रंप पिक हो सक, हो सकता है? एस सिद्धार्था, आर राजकुमार, मोहन प्रसाद और अभिषेक हेगड़े के बारे में बताया था अगर वो खेलेंगे तो, ठीक है। तो ध्यान रखना ये लोग जीएल ट्रंप पिक हो सकते हैं आप लोगों के लिए। अब हम चलते हैं टीम प्रीव्यू की तरफ। टीम प्रीव्यू की बात करते हैं, हर एक प्लेयर के नेचर के बारे में बात करेंगे जिससे आपको सेलेक्ट करने में इजी होगा कि कब कौन सा प्लेयर को लेना अच्छा रहेगा लॉजिकली, ठीक है। तो ध्यान रखना प्लेयर के स्टैट्स के बारे में हमने देख लिया। अब देखो यहाँ पे आपके पास जो ऑप्शन है आदित्य गणेश, श्रीकांत अनिरुद्धा, एस आनंद, सात्विक और मान बाफना, पांच ऑप्शन है जिसमें से हम लोग को एटलीस्ट हम दो तो लेके चले। आदित्य गणेश, इनकी देखो वैसे अगर मैं आपको बताऊं तो आईटीटी की टीम में श्रीकांत अनिरुद्धा के आने की वजह से इनकी बैटिंग थोड़ी सी स्ट्रांग हुई है, ठीक है। थोड़ा सा डिपेंडेबल भी हो गया है श्रीकांत अनिरुद्धा, क्योंकि लास्ट सीजन जो आईटीटी की टीम थी उन्होंने कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया था, उनकी बैटिंग काफ़ी वीक थी, वो लोग डिपेंड थे एम मोहम्मद पे, उनकी बॉलिंग में भी कुछ खास नहीं है एम मोहम्मद और अश्विन क्रिस्ट को देखें तो उनकी टीम थोड़ी सी कमज़ोर नज़र आ रही है, लेकिन श्रीकांत अनिरुद्धा के आने की वजह से उनकी बैटिंग थोड़ी तो सुधरी है, ठीक है। तो ध्यान देना, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि अगर चेज कर रही है आदित्य गणेश की टीम तो हो सकता है सात्विक आपके लिए अच्छे ऑप्शन हो जाए, क्योंकि ये ओपन करेंगे। उतना अगर अच्छा स्कोर नहीं बना, श्रीकांत अनिरुद्धा फेल हो गए, उतना अच्छा ऑप्शन, उतना अच्छा रन नहीं बना, तो हो सकता है कि सात्विक चेजिंग में ओपन करें और अच्छा कर जाए। आदित्य गणेश आपको टू डाउन तक देख सकते हैं, लेकिन आदित्य गणेश का एक फ़ायदा है कि ये आपको विकेट कीपिंग भी करते हुए दिखेंगे, तो वहाँ से थोड़े से पॉइंट्स प्लस टू डाउन में अगर फर्स्ट बल्लेबाजी में तो इन्हीं को लेना है। चेजिंग में आप थोड़ा सा सोच सकते हैं सात्विक के ऊपर, बट फिर भी उसमें भी रिस्क रहेगा क्योंकि सात्विक विकेट कीपिंग नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना सेफ ऑप्शन है गणेश चेजिंग में, लेकिन थोड़ा जो रिस्क लेना चाहते हैं, जो लॉस को झेल सकते हैं अगर लॉस हो जाए तो सात्विक को ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद मैंने श्रीकांत अनिरुद्धा को लिया। देखो सिलेक्शन बहुत कम है, बट ये एक्सपीरियंस खिलाड़ी है और इस लेवल पे अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि इससे हायर लेवल पे भी ये क्रिकेट खेल चुके हैं और वहाँ पे परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, ठीक है। तो भूलना मत इनको, सीनियर लेवल के खिलाड़ी हो सकते हैं इस, इस लेवल के अकॉर्डिंग। उसके बाद एस आनंद एक डिसेंट प्लेयर है, ग्रैंड लीग में ट्राई करना, मिनी जीएल में ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग में शायद उतने अच्छे ऑप्शन आओ, लेकिन मिनी जीएल में एक ठीक ठाक ऑप्शन हो सकते हैं। उसके बाद सात्विक का आपको बता ही दिया, ये ऐसे प्लेयर है जो कि इनकंसिस्टेंट रहते हैं, मतलब इंपैक्टफुल पारी आती है, बड़ी पारी खेलने की क्षमता है, लेकिन लगातार नहीं या फिर भरोसेमंद नहीं कह सकते, ठीक है। मान बाफना तीस की एवरेज से लास्ट मैच में लास्ट सीजन रन्स बनाए थे, अच्छे बल्लेबाज है, हिटिंग एबिलिटी भी अच्छी है, प्रमोट हो सकते हैं any time, two down three down कभी भी आ सकते हैं, लोअर डाउन भी जा सकते हैं, लेकिन लास्ट सीजन प्रमोट हो रहे थे। और एक चीज़ ध्यान रहे, मान बाफना पार्ट टाइम गेंदबाजी भी कर लेते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, बट गेंदबाजी बहुत कम करते हैं। मैं इनको लेना चाहता हूँ, तीसरे बेस्ट ऑप्शन मान बाफना है, बट टीम ये जो मैच है ये कॉम्बिनेशन के चलते, प्लेयर्स के चलते नहीं, कॉम्बिनेशन के चलते कि कुछ अच्छे प्लेयर्स विकेट कीपिंग में, कुछ अच्छे प्लेयर्स सिर्फ ऑलराउंडर्स में, हम वैसा कॉम्बिनेशन बना ही नहीं सकते, क्योंकि अगर हम तीन ऑलराउंडर ले लेंगे तो हम सिर्फ दो ही विकेट कीपर ले पाएंगे। तो वो कॉम्बिनेशन के चलते ये मैच थोड़ा सा रिस्की रह रहा है, ठीक है। तो मैं आपको कह रहा हूँ ये मैच वैसे इन्वेस्टमेंट के उससे इतना अच्छा नहीं है, तो आप लोग अगर थोड़ा सा कम खेलें तो आपके लिए अच्छा रहेगा, या फिर स्किप कर सकते हैं तो भी अच्छा है। लेकिन जो मैंने आपको बताना था वही कि ये रिस्की रहेगा, क्यों रहेगा वो चीज़ मैंने आपको बताया, बट एनालिसिस में बेस्ट करने की कोशिश करेंगे। तो मान बाफना को अगर आप लेना चाहें ले सकते हैं, स्मॉल लीग के अच्छे पिक हो सकते हैं, बाकी थ्री रह जाए उतने अच्छे ऑप्शन रहेंगे नहीं। मुरली विजय मस्ट पिक रहेंगे, जिस लेवल के खिलाड़ी हैं, भले लास्ट मैच में फ्लॉप हो गए बट आप इनसे उम्मीदें नहीं छोड़ सकते। Nitish Rajagopal consistent scorer, last season भी काफ़ी अच्छा किया इन्होंने, इस सीजन भी अपना धमाकेदार फिफ्टी से स्टार्ट किया और कुल मिला के एक कंसिस्टेंट स्कोरर जो मैं आपको बोल रहा हूँ हर मैच में स्कोरिंग करने की क्षमता रखते हैं। कभी कभी फ्लॉप हो सकते हैं but most of the matches में स्कोरिंग करके देंगे। उसके बाद हेगड़े का नाम मैंने आपको बताया, ये अच्छे हो सकते हैं यदि खेलेंगे तो, कंसिडरेबल ऑप्शन रहेंगे। यदि हेगड़े और अनिरुद्धा खेल रहे हैं तो आप मान के चलिए आईटीटी की बैटिंग मजबूत हो सकती है। अगर हेगड़े खेलेंगे तो रॉकिंस से ज़्यादा अच्छे ऑप्शन रहेंगे हेगड़े, क्योंकि ये फर्स्ट क्लास क्रिकेटर भी खेल रहे थे, उससे पहले स्टेट लेवल पे भी क्रिकेट खेल चुके हैं। आ, उतने अच्छे मतलब मैचेस नहीं खेले, लेकिन फिर भी रॉकिंस से तो अच्छे ही ऑप्शन है। रॉकिंस ठीक ठाक ऑप्शन है अगर हेगड़े नहीं खेल रहे हैं तो, क्योंकि उस सिचुएशन में बैटिंग सेक्शन में हमें तीन प्लेयर लेना है तो रॉकिंस ही अच्छे ऑप्शन रहेंगे। हालांकि हैं ये भी एवरेज प्लेयर ही हैं, कभी कभार अच्छी पारी आ जाती है but most of the time वही एवरेज वाली पारी आती है, तो मैं ज़्यादा इनको सजेस्ट नहीं करूंगा। अगर हेगड़े खेलेंगे तो फर्स्ट चॉइस वही रहेगी, अदरवाइज रॉकिंस। और अगर हेगड़े नहीं खेल रहे हैं और सुरेश कुमार खेल रहे हैं तो मैंने आपको इनके बारे में बताया, ये ऑफ स्पिन बॉलिंग भी कर सकते हैं प्लस बैटिंग भी कर सकते हैं। हालांकि उतने अच्छे बैट्समैन नहीं, लेकिन फिर भी बीस तीस रन प्लस कुछ स्कोरिंग सॉरी सॉरी कुछ स्कोरिंग प्लस दो तीन ओवर गेंदबाजी कर सकते हैं, तो हमारे लिए डुअल रोल निभाएंगे। तो रॉकिंस से अच्छे ऑप्शन ये है। अभी मजबूरी है रॉकिंस का, बाकी हेगड़े और सुरेश कुमार का मैंने आपको समझाया। अगर हेगड़े और सुरेश कुमार और रॉकिंस तीनों खेलते हैं तो Hegde first choice, Suresh Kumar bowling से अगर आप देख रहे हैं बॉलिंग पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये भी फर्स्ट चॉइस हो सकते हैं, लेकिन वैसे अगर आप बैटिंग के अकॉर्डिंग देख रहे हैं तो Suresh Kumar second choice, then third choice है रॉकिंस, ठीक है। होप करता हूँ आपको इन तीनों का समझ आया होगा। अरविंद एक डिसेंट प्लेयर है, लेकिन उतने अच्छे ऑप्शन स्मॉल लीग में नहीं रहेंगे। ग्रैंड लीग में मिनी जेल में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। अदनान खान भी जो है ग्रैंड लीग और मिनी जेल के अच्छे ऑप्शन देंगे, स्मॉल लीग के उतने अच्छे ऑप्शन नहीं है। ऑलराउंडर सेक्शन में ऐब मोहम्मद मस्ट है पिक, इवन अगर इनकी टीम पहले गेंदबाजी करे तो ये डेथ में भी आते हैं, कप्तान है, अपनी टीम के लिए स्कोरिंग भी करते हैं। लास्ट सीजन इनकी टीम इन पर बहुत डिपेंडेबल थी और विकेट टेकिंग बॉलर हैं। डेथ में आएंगे, फर्स्ट टीम इन, फर्स्ट इनिंग में इनकी टीम बॉलिंग डालेगी तो आप इनको डेथ में भी सॉरी डेथ में देखेंगे तो कप्तान भी ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद एंथनी दास अपनी टीम के एक डिसेंट ऑलराउंडर है। हो, देखो बॉलिंग का मैं श्योर नहीं हूँ और बैटिंग काफ़ी नीचे आ सकती है, लेकिन इनकी टीम अगर फर्स्ट बल्लेबाजी करे तो आप इनको अपनी टीम में कंसीडर कर लेना स्मॉल लीग की टीम में। मैंने जो आपको बोला कि ऑलराउंडर और बॉल जो यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन में अच्छे प्लेयर्स की भरमार है, तो हम सबको नहीं ले पाएंगे, तो हमें किसी ना किसी को छोड़ना पड़ेगा। विकेट कीपिंग सेक्शन में मान बाफना को छोड़ा, यहाँ पे ऑलराउंडर एंथनी दास को छोड़ना पड़ रहा है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा रिस्की हो सकता है, इसलिए मैंने आपको बोला कि ये मैच में थोड़ा कम खेलें या फिर आप स्किप कर सकते हैं, ठीक है। तो इनको छोड़ना पड़ रहा है, बट अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी करेगी, बल्लेबाजी करेगी, सॉरी बल्लेबाजी, तो आप इनको कंसिडर करना जरूर स्मॉल लीग में, ठीक है। थामराई कनन एक एवरेज गेंदबाजी रहेंगे, उतने विकेट टेकिंग नेचर के नहीं है, लेकिन कभी कभार इनकी टीम यूज़ कर लेती है इनको डेथ वगैरह में, तो फिर अच्छे विकेट्स निकाल सकते हैं। तो मिनी जीएल ग्रैंड लीग में ट्राई करना, स्मॉल लीग के थोड़े से एवरेज ऑप्शन। ए कृष्णा ने अच्छी बॉलिंग डाली लास्ट मैच में, उससे पहले डोमेस्टिक ओडीडी में भी ठीक रिकॉर्ड था, तो मैंने ट्राई कर लिया है इनको RTW का आ, थोड़ा सा पक्ष भारी देखते हुए, ठीक है। डेथ में तो नहीं आते हैं, लेकिन चार ओवर पूरे डालने की क्षमता है, प्लस अच्छी बॉलिंग कर सकते हैं। लास्ट मैच में सिर्फ नौ रन दिया था, डेट्स वाई इनको ट्राई किया हुआ है मैंने। एस सिद्धार्थ के एवरेज ऑप्शन ही रहेंगे। करुपा सैमी एक विकेट टेकिंग बॉलर है, लास्ट सीजन तीन मैच में पाँच विकेट लिया था, रिसेंट फॉर्म अच्छा लेकिन खेलने के चांसेस कम है, नीचे कोई खास ऑप्शन है नहीं। फाइनल अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे दिया जाएगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो जल्दी से जाइए और जुड़ जाइए। बॉलिंग सेक्शन में अश्विन क्रिस्ट ITT की टीम के मेन बॉलर रहेंगे, जो कि दथ में आना ना आना इनका कंफर्म नहीं रहता, लेकिन चार ओवर पूरे डालते हैं, प्लस थोड़ी सी बैटिंग कर सकते हैं। राहिल शाह अपनी टीम के इंपॉर्टेंट गेंदबाज स्पिनर हैं और स्टेट लेवल पे भी खेल चुके हैं। लास्ट सीजन उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा था, लेकिन इस सीजन अच्छा किया है और ऑन एन एवरेज एक मैच में एक विकेट तो निकाल ही लेते हैं, ठीक है। तो इनको लेके चलें। डी टी चंद्रशेखर एक एवरेज ऑप्शन ही रहेंगे। मोजी अगर सामने वाली टीम में तीन लेफ्ट हैंडर खेल रहे हैं तो ध्यान रखिएगा, मोजी आपके लिए एक बेहतरीन पिक हो सकते हैं, खास करके जब इनकी टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग डाले तो, क्योंकि ये है ऑफ स्पिनर अपनी टीम के अकेले, और सामने वाली टीम में यदि तीन लेफ्ट हैंडर खेल रहे हैं तो उस सिचुएशन में ये आपके लिए एक डिसेंट पिक बन जाएंगे सेकेंड इनिंग में, खासकर ध्यान रखना, ठीक है। रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी एवरेज रिकॉर्ड है, डिसेंट रिकॉर्ड है, खराब रिकॉर्ड आप नहीं कह सकते हो, ठीक है। आर राजकुमार यदि ITT की टीम पहले बॉलिंग कर रही है, देखो कंफर्म तो नहीं, लेकिन हाँ डेथ में दिख सकते हैं, क्योंकि लास्ट सीजन एक आध मैच में इनको डेथ में बॉलिंग दी गई थी, उतने विकेट टेकिंग नेचर के नहीं है, लेकिन जब कोई एवरेज गेंदबाज भी डेथ में आता है तो वो विकेट निकाल के जा सकता है, ध्यान रखना, क्योंकि वहाँ विकेट निकालने के चांसेस बन जाते हैं, क्योंकि ओपोनेंट टीम की जो है वो सॉरी वो जो है हिटिंग करना चाहती है अच्छे से, तो वहाँ पे हिटिंग करने के चक्कर में विकेट्स मिल जाते हैं बॉलर्स को, ठीक है। तो वो चीज़ ध्यान रखना। तो मिनी जीएल ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद पोया मोजी और श्रवण कुमार को लिया हुआ है मैंने, क्योंकि अगर RTW की टीम पहले बॉलिंग डालेगी, दोनों मस्ट है पिक, इवन ग्रैंड लीग में श्रवण कुमार को आप कैप्टन भी कर सकते हो, ये थोड़े रन्स भी कर सकते हैं। पोया मोजी विकेट टेकिंग बॉलर है, अपनी टीम के last season wicket taking list में सबसे हाईएस्ट मतलब टॉप पे थे, और सेकंड इनिंग में भी अगर इनकी टीम बॉलिंग डालती है तो यहाँ पे ये बैटिंग कर सकता है और ये विकेट टेकिंग बॉलर है, तो उस सिचुएशन में भी दोनों डिसेंट पिक रहेंगे, अच्छे पिक रहेंगे। तो अभी के लिए मैंने दोनों को लिया हुआ है। बाकी अगर मनीगंदन और मथीवनन, देखो मनीगंदन लेग स्पिनर है अपनी टीम से, विकेट टेकिंग बॉलर है, मनीगंदन यदि खेलते हैं तो कंसिडरेबल रहेंगे स्मॉल लीग में भी। मथीवनन अगर खेलते हैं तो स्मॉल लीग में भी कंसिडरेबल रहेंगे क्योंकि विकेट टेकिंग बॉलर है। बट ऑलरेडी हम ग्यारह प्लेयर ले चुके हैं और मैंने और आपको ऑप्शंस दे चुके हैं, तो अगर ये खेलते हैं तो फिर जिनके जगह पे खेलेंगे उनकी जगह कंसीडर कर सकते हो। यदि किसी इंपॉर्टेंट प्लेयर जिनके बारे में मैंने आपको बताया कि आप कंसीडर कर सकते हो, यदि उनकी जगह पे खेल रहे हैं तब आप इनको कंसिडर कर सकते हो, और यदि उनके जगह पर नहीं होकर किसी और के जगह पे खेल रहे हैं एवरेज प्लेयर के जगह पे, तो फिर आप मतलब चाह के भी नहीं ले पाएंगे इनको, फिर ऑप्शन ही खत्म हो जाएंगे ना। ऑलरेडी आप ग्यारह प्लेयर ले चुके फिर किस किस को लेंगे। एस मोहन प्रसाद अच्छे खासे ओवर डालने की क्षमता तो रखेंगे, लेकिन विकेट टेकिंग एबिलिटी उतनी नहीं लगी मेरे को। लास्ट सीजन का भी परफॉर्मेंस देखा एवरेज ही है, तो कुछ खास ऑप्शन नहीं रहेंगे स्मॉल लीग में, ठीक है। तो दोस्तों जो टीम बन रही है कुछ इस प्रकार से है, जहां पे अभी के लिए मैंने मोहम्मद को कैप्टन किया है। अगर इनकी टीम पहले गेंदबाजी करेगी तो ये डेथ में आएंगे और वहां विकेट निकालने की क्षमता हो सक विकेट निकालने की क्षमता किसी की भी बढ़ जाती है, प्लस ये आपको बल्लेबाजी भी करके देंगे, तो ध्यान रखना। और वीसी मैंने किया है मुरली विजय को, आप रिवर्स कर सकते हो। राजा गोपाल अच्छे ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टन सी के। ग्रैंड लीग में श्रीकांत अनिरुद्धा को आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, एंटनी दास को लिया तो उनको ट्राई कर सकते हो आप। अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग कर रही है ना, पहले बैटिंग कर रही है, जो RTW की टीम पहले बैटिंग कर रही है, तो ए कृष्णा की जगह थोड़ा रिस्क होगा, लेकिन एंटनी दास को आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है। और विकेट कीपिंग सेक्शन में यहाँ पे मान बाफना का मैंने आपको बताया, वो भी एक अच्छे प्लेयर है, लेकिन हम चाह के भी नहीं ले पाए उनको। अगर यहाँ पे ए हेगड़े खेलेंगे या एस सुरेश कुमार खेलेंगे तो आपको पता है पी फ्रांसिस रॉकिन की जगह किसको ट्राई करना है, ठीक है। होप करते हैं आपने सारी वीडियो ध्यान से देखी होगी और आपको हर एक प्लेयर के बारे में नॉलेज मिल गई होगी, कब कौन सी सिचुएशन में कौन सा प्लेयर अच्छा हो सकता है। अगर आपको ये सारी चीज़ अच्छी लगी, उम्मीद करता हूँ अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर देना, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, और वीडियो पसंद आया हो तो। और हाँ, फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाना, आपको डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैंने लिंक दे दिया है, तो जल्दी से जाइए और टेलीग्राम से जुड़ जाइए, ठीक है। बिल्कुल फ्री है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स के लिए। धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो वॉच करने के लिए, thank you.